भाईया लगता है भावी के पेट में हाथ ही घोडे हैं कैसे लपक लपक के लड़ू खा रही है अरे चुप रहे भे कहीं उसने सुन लिया तो इतने जूते मारेगी के सर पे एक बाल नहीं बचेगा अरे भाई साफ अरे चलो ना भाई साफ क्या है आगे पैसे वैसे लाए हो या खाली जोला ही लाते आए हो कैसी बाते करती हो रानी भला मैं खाली जोला लटकाए घर आने की हिमत कर सकता हूँ भला भावी खाली जोला लाएंगे तो मार नहीं खाएंगे क्या मेरा मतलब कभी-कभी ऐसा हो जाता है कमाई नहीं हो तो पब्लिक का पाकित मार के वा चुकर यार आज क्या खाने के जूते खिलवाने कह राता है यह लो रानी पूरे निन्नयानवे रुपे ले आया हूं मैं मेरा मतलब है इतने सारे लड़ू आये कहां से पड़ोस में कोई मरगया है क्या हटो जी मैं मरे हुए मुर्दों के खैरात के लड़ू क्यों खाने लगी वो तो तुम लोगों ने आने में देर कर दी मुझे बहुत जोरों की भूख लगी थी मैंने ठोकरमल हलवाई की दुकान से थोड़े से लड़ू मंगवा लिये थोड़े से क्या मेरा मतलब यह है कि हम दोनों के लिए खाना तो बनाया होगा अच्छा तो मैं बनाऊंगी औरे मेरे भाग इतने फूट गये है क्या भी खाना पकाना भी मैं शुरू कर दूँ रसोई खुली पड़ी है सबजी काग कर चूला जला कर आटा गून कर रोटी और भाजी बना लो जरह ज्यादा बनाना मुझे भी भूख लगी है हाँ वो तो ठीक है लेकिन एक आधा लड़ू अगरी क्यों मरे जा रहे हो बड़ी मुश्किल से मैंने 2 kg लड़ू मंगवाए है अभी तो मेरा ही भाई नहीं भरा मुझे लड़ु दो मुझे लड़ु दो हट अरे पेट है कि गोदान क्या ना मैं मैं गोदाम हूँ गोदाम नी गोदाम नी गोदान यह मक्खी वाला लड्डू मांग रहा है चुक करना यार तेरी भावी की आखों में तो वैसे भी सिकडी भड़क रही है इससे पहले के वह हमें कबाब की तरह सेख डाले यहां से चल पड़ते है चल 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 मोहे पनघट पे नंदलाल छेड़ गयो रे मोहे मेरे पनघट पे सबजी पकाए गयो रे हाई सहाब यह पनघट के साथ एक लंबा सा खुंगट भी डालोगे न तो गाने में बहुत मज़ा आएगा क्या बगता है रे तू सज कहता हूँ कान में बाली नाक में नथनी मांग में सिंदूर कमीश की जगए चोली धोती की जगए साड़ी पहलो तो आधे मर्द से पूरी औरत बन जाओगे देख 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 तू बकवाज बंकर वरना सर फोड़ दूगा तरह में तिल पिला तमातर तो फोड़ नी सकते मेरा सर क्या फोड़ोगे जबसे मा मरी यह हमारी तक्दीरी फूड़ गाते, भाहर गाना गाते, घर में आकर खाना पकाते, बाहर हमको पबलिक पैसे देती है और यह घर में आकर तुमारी पतनी से रोकी के लिए भीग मांगनी पड़ती है देख भोले, देखूं क्या, अरे तुम्हारे पास दिखाने को रखा ही क्या है देखो भाईसा, मैं तुम्हारी इन आखों से डरने वाला नहीं हूँ अरे इन से ज्यादा घुस्ता तो मरे हुए आदनी की आख में होता है अजी सुनते हो भोले के भाईया खाना वाना पकाया भी या सिर्फ गपे हाकते जा रहे हो इल गए, इल गए चलना यार, बनना शामत आजाएगी आया, आया, रानी रानी, तुम बाहर जाकर खुली आवा में आराम से बैठो मैं 10 मिनिट में गर्मा गर्म पूरियां तुम्हारे हुदूर में पेश करता हूँ बड़ा बेशरम भाईया मेरा पतनी का, पती का ही का, क्या बगता है तू तुमने मुझसे कुछ कहा अरे, नहीं, नहीं, रानी मैं तुमहें कुछ कहने की इमत कर सकता हूँ अच्छा, मैंने सुबह तुम्हें जो कुछ कहा था व याद है क्या कहा था तुम्हारा сами वू अपले जैसा सार है उसमें चीड़ी जितना भेजा नहीं है क्या कहा था फिलकुछ सही का भावी आपने अगर इनको भेजा होता तो आज इस घर का नक्षा ही कुछ और अरे तु अपनी बगवाज बन करता है या नहीं क्या कहा था तुमने मैंने कहा था बच्पन में जो तुमारा छोटा भाई मर गया था ना उसकी पतनी को लेकर आना है ये लो पैसे और उसे ले आओ लेकिन इतने थोड़े से पैसों में आना जाना कैसे होगा रानी क्यों नहीं होगा जाते वक्त तुम ट्रेंग के उपर बैटके जाना उसे घर से स्टेशन तक टांगे में बिठा कर लाना फिर उसे भी ट्रेंग के चट पर बिठा कर ले आना समझ रहे ना चलो जाओ एक और मुझीब बता रही है वो भी अगर भावी की टककर की निकली तो तो तीन की जगे चार का खाना बनाना पढ़ा है अरे चुबी कर जब भी सोचता है उल्टा सोचता है जा मेरे कपड़े निकाज कौन से वो जो धोबी खाट से चुरा के लाया थे आहाँ वही ये ये वे शरम वे हया तरी तरी इतनी हमद के आज तु मेरे सामने कड़ाओकर सिग्रेट पी रहा है लो मैं क्या तुमसे ढरता हूँ क्या अरे आज तो मैं सिग्रेट पी रहा हूँ कल से मैं तुम्हारे सामने शराप पिऊंगा घर में चमपा भाई को लाकर नाच कराऊंगा दुनिया भर की बदमाशिया करूँगा अरे तुम देखते तो जाओ क्या, तु मेरे सामने बदमाशिया करेगा हाँ, जुआ खेलूँगा, गुंडा घर्दी करूँगा मैं किसी के बाप से ढरता हूँ, क्या तुबर, तु मेरे सामने दुनिया की हर बुराई करेगा और मैं देखता रहूँगा मैं तुझे इस देमाना करूँगा वा, भाईया, आज तुमने पहली बार हाथ उठाया है इस उठे हुए हाथ को गिरने मत देना ये मर्दानगी का छंड़ा है आज पहली बार तुमने सुबूत दिया है कि तुम बुझदिल नहीं हो, मर्द हो इस मर्दानगी के हथियार को तलवार की तरह चलाओ भईया घर की चार दिवारी में बहुत जुल्म बनता है उसका सर्वनाश कर डालिए अपनी माशूव बेजुबान भावी अत्याचार की चक्की में सुबह शाम पिस रही है उसे बचा लो भईया उसे बचा लो वो बड़े घर की बच्ची है गरीबों के घर में उस पर जुल्म होगा तो गरीबी बदनाम हो जाएगी आज गरीबों की हिजद तुम्हारे हाथ में है जै बजरंग बली बोलकर हमला कर दीजिए और गरीबी की हिजद को दाग लगने से बचा लो भईया बचा लो अरे वाब भुले तुने मेरे हाथ की बेधारी तलवार को धार लगा दी बेटे उस दिली की पट्टी से बंद मेरी आखे खोल दी वहाँ जाके घबराना नहीं भईयां रास्ते में बजरंग बली का नारा लगाते चलो जै बजरंग बली जै बजरंग बली जै बजरंग बली जा बजरंग बली जै बजरंग बली जै बजरंग बली खबरदार जो तुम लोग मेरे बीच में बोले तो यह कमिनी दिन रात यहां बैटकर हराम करोटिया तोडती है और तनवती अपनी जीजा की वीमारी के लिए आज तो मैं इस इसी हड़िया तोड़ के रखूँझी जय बजरंग बली जय बजरंग बली आज तो मैं तेरी ऐसी मरमत करूँगी तो तो ठो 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 अब देख न, यहाथ का ठंडा किर्केट बैट की तरह कैसे काम करता है, लाव मुझे दो यह लो, और आज इसकी ऐसी मर मत करो कि इसकी हड्डियों का पानी पानी हो जाए बिल्कुल, पहले तो हड्डियों का पानी बनाऊंगा, फिर उस पानी से नहाऊंगा फिर चमड़े का तॉलिया बनाए उससे अपना परंग पहुचूँगा, क्या भोले, जैबजरंग बली, जोड़ कुछमन की नली, दोड़ू नाट, इसका कर रहा हूँ, आज पहली बार दिमाग को खराब नहीं होगा दिमाग खराब नहीं हुआ है, आज पहली बार दिमाग नहीं होगा मेरी माँ अबर बार तरफी रहती है किरिवकिर, लटी थाहीगी लटीज थाहीगी, अबर जानोर की साथा काम करने वाली उस मासूम लटीपर गूद करेंगी और करेगे जुल, करेगे जुल, वा, ये दीदी के साथ ठीक नहीं कर रहे हैं, अरे तुम किस मिटी की बनी हुई हो, उस मिठाई वाले के पैसे चुकाते चुकाते हमारी कमच दूड़ गई, छोड़ा बहुत व्याज तो वसुल करने दो, वावज जाब, ना देते, ना देत वालों मेंसे 10-12-14 उूखेंगे, अमची, अमची, मुझे माफ कर दो, शमा कर दो मुझे, तुम जो कोई करूंगी, इस गर की नाखराणी बन कर रहूंगी, मत मारो मुझे, मत मारो, माफ ही मुझसे नहीं, उस मासूम लड़की से माँग, जा मुझे माफ करते, बेटी, माफ करते, अब मैं तुछ में सुल्म कभी नहीं करूँगी, कभी नहीं करूँगी नहीं नहीं दीदी, आप तो बड़ी हैं, ये आप क्या कह रही हैं? तो खाओ कसम, कि आज के बाद तुम्हारे इस सारे नखने नटक बन, एक सीधी साधी घरेलू, और अजबन के इस घर में रहोगी और साम जैसी लंबी जबान को अपने मुझे बिल में हमेशा के लिए कैद करके रखोगी, खाओ कसम मैं कसम खाते हूँ, आज के बाद मैं सुधर जाओंगी, जैसे आप कहेंगे वैसा करूँगी ये कह, आ बोल बेटी, तू क्या कहती है बड़े भाईया, मुझे मेरे जीजा जी के पास ले चली है, उनकी तबियत बहुत खराब है मैं आपसे हाथ जोड़ कर प्रार्थना करती हूँ, मुझे उनके पास बाद चाह दीजा है ने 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 बहन, हाथ नहीं जोड़ते है, हुकम करो अर बहने अपने भाईयों से भीख थोड़ी मांगती है, अधिकार मांगती है मैं खुद तुमको तुम्हारे घर पर बड़ी इज़त से छोड़ के आऊँगा, क्यों माईता हाँ, भोला बिल्कुल ठीक कह रहा है, जाओ, जाकर तयार हो जाओ अपना चैरा थोड़ा साफ कर लो, आँसों के साथ नाग बैबैकर पूरा चैरा गिला कर लिया है, जाओ और तुम ख़ड़े-ख़ड़े मू क्या देख रही हो, अब जाओ ठोकर मल हलवाई के पास, और मेरे लिए दो किलो लड़ू ले आओ, जाओ यह क्या किया भाई साब आपने, अरे फिर लड़ू खाने भेज दिया उसको, आज से लड़ू हम खाएंगे